अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सईद शेख और आपको अपने चैनल पर खुश आमदीद कहता हूं। स्टोरीज़ मैंने शेयर करनी है दो। पहली स्टोरी है Qasim Ali Shah से मुतल्लिक और दूसरी स्टोरी है हाल ही में जो judges को प्लॉट अलॉट किए गए हैं उनके मुतल्लिक हम गुफ्तगू करेंगे। तो शुरू करते हैं। Qasim Ali Shah की कुछ तस्वीर आजकल सोशल मीडिया पर वायरल हो चुकी हैं। जैसा कि कल आपने देखा होगा कि मुख्तलिफ़ अकाउंट से ये तस्वीर रीट्वीट की गई, इन पर तरह तरह के कैप्शंस दिए गए और तरह तरह के मीम्स बनाए गए। इसके बाद Qasim Ali Shah का एक वीडियो बयान आया जिसमें उन्होंने कहा कि ये तस्वीर बग़ैर पूछे और चोरी के ज़रिए वायरल की गई हैं और उन्होंने इस पर कोई गम गुस्से का इजहार नहीं किया, बल्कि उन्होंने एक लतीफ़ पैराए में बात की कि मैं और मेरी फैमिली इन तस्वीर पर बनाए जाने वाले मीम्स पर हंस रहे हैं। एक उनकी अच्छा जवाब था उनका और उनकी मेंटल अप्रोच की दाद देनी पड़ेगी कि जिस तरह वो अपने लेक्चर्स में बताते हैं कि आपको मुस्बत सोच रखनी चाहिए, ऐसे ही ये तर्ज़ अमल का उन्होंने मुजाहरा किया। और दूसरी बात उनकी बॉडी लैंग्वेज थी, उनकी बॉडी लैंग्वेज इंतहाई पॉजिटिव थी। नाज़रीन, किसी की ज़ाती तस्वीर उसके घर में की ली जाने वाली तस्वीर को वायरल करना साइबर एक्ट के तहत ये जुर्म है। इस सिलसिले में Qasim Ali Shah ने भी बताया कि उन्होंने एफ आई ए के साइबर क्राइम विंग से राब्ता कर लिया है। व्यूवर्स, इन तस्वीर पर इशू नहीं बनना चाहिए। जो तस्वीर मैंने देखी है अभी तक, इन पर कोई इशू बनता नहीं है, ना ही कोई इसमें कोई काबिल एतराज़ बात है। अगर अपने शख्स अपने घर में कोई शख्स तस्वीर खींच रहा है, वो जैसे भी हों, उसका इशू नहीं बनना चाहिए। Qasim Ali Shah की तस्वीर ऐसी थी कि उन्होंने शर्ट नहीं पहनी हुई थी, लेकिन इसका कोई इशू बनना नहीं चाहिए। Qasim Ali Shah से पाकिस्तान में करोड़ों लोग मोहब्बत करते हैं और Qasim Ali Shah, जैसा कि आप जानते हैं कि अपने लेक्चर में लोगों को मुस्बत बातें बताते हैं। वो लोगों को ये नहीं बताते कि आप तावीज़ लें या आप फ़लाना चिल्ला काटें या आप फ़लाना अमल करें तो आप कामयाब हो जाएंगे। वो लोगों को बताते हैं कि आप अपने तर्ज़ अमल से, अपनी मुस्बत अप्रोच से, अपनी अच्छी सोच से आगे जा सकते हैं। आप पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड से कामयाबी हासिल कर सकते हैं। व्यूवर्स, अब आते हैं दूसरे टॉपिक की तरफ, जो कि है कि है कि judges को, मुख्तलिफ़ सेक्रेटरीज़ को, मुख्तलिफ़ साबिक डी जी एफ आई एज़ को और मुख्तलिफ़ ब्यूरोक्रेट्स को इस्लामाबाद के एक सेक्टर में plots अलॉट किए गए हैं। इस ज़मीन की मालियत जो दी न्यूज़ में स्टोरी शाया हुई है उसके मुताबिक इस ज़मीन की मालियत तकरीबन पच्चीस अरब रुपए है और इसकी उस ये ज़मीन एक अशरिया चार अरब में इसकी तखमीना लगा कर ये plots अलॉट कर दिए गए हैं।
अब देखिए कितने अफसोस की बात है कि पाकिस्तान में जहाँ पर मेट्रो पर या ऑरेंज लाइन ट्रेन पर दो अरब की सब्सिडी पर ये वज़रा और ये हुकूमत पिछली हुकूमत को ताने दिया करती थी, अब 25 अरब रुपए की ज़मीन दो अरब रुपए में अलॉट कर दी गई है। इनको कोई पूछने वाला नहीं है। दूसरी तरफ मुल्तान बार में इंतहाई तुंद व तेज़ तकारीर की गई हैं, जिसमें मौजूदा चीफ जस्टिस को भी हदफ तनकीद बनाया गया है। अगले आने वाले दिनों में वकला और judges के दरमियान कोई मज़ीद जंग होती नज़र आ रही है। पाकिस्तान में स्टेबिलिटी फ़िलहाल नज़र नहीं आ रही, क्योंकि ख़बरें ये भी हैं कि सुप्रीम कोर्ट में जूनियर judges को लाकर अपनी मर्ज़ी की बेंच तश्कील दिए जाने का इंकशाफ हुआ है और ऐसे judges जो हुकूमत की ईमा पर और इस्टेब्लिश की ईमा पर फ़ैसले करेंगे उनको अपॉइंट करने का इंकशाफ हुआ है। तो नज़र तो यही आ रहा है कि फ़िलहाल ये जो चीज़ें हैं, ये जो डेवलपमेंट्स हैं, ये किसी मज़ीद क्लैश की तरफ बढ़ रही हैं, मज़ीद तसादुम की तरफ बढ़ रही हैं। उम्मीद करेंगे कि पाकिस्तान में स्टेबिलिटी होगी, लेकिन इस सिलसिले में तमाम स्टेक होल्डर्स को अपना अपना किरदार अदा करना पड़ेगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीलॉग में। बहुत शुक्रिया।